हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel access academy में। Political Science यानी राजनीति विज्ञान का एक और नया प्रैक्टिस सेट लेकर के आप सभी के बीच पुनः उपस्थित हुए हैं। आज के इस वीडियो में 65 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को इंक्लूड किया गया है जो न्यू एग्जाम पैटर्न पर आधारित हैं और परीक्षा में आने के जिनके चांसेस काफी हाई हैं। तो Political Science का प्रैक्टिस सेट नंबर 15 है। इसके पहला 14 प्रैक्टिस सेट आप सभी के कराए जा चुके हैं। चैनल पे प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप सभी लोग विजिट करें। थ्योरेटिकल क्लासेस की भी प्लेलिस्ट बनी हुई है और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सभी लिंक पेस्ट हैं, वहां से आप चेकआउट कर सकते हैं। तो ये प्रैक्टिस सेट आप सभी की आगामी परीक्षाओं जैसे TGT, PGT, LT grade, GIC प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, असिस्टेंट प्रोफेसर, केंद्रीय विद्यालय संगठन, यूजीसी नेट जेआरएफ, बिहार शिक्षक भर्ती tgt pgt परीक्षा, मध्य प्रदेश वर्ग फर्स्ट परीक्षा और आरपीएससी एग्जाम्स की दृष्टि से बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। तो आइए साथियों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और जितने भाई बहन चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें आगे की तैयारी फ्री ऑफ कॉस्ट जारी रखने के लिए। तो आइए साथियों, शुरू करते हैं राजनीति विज्ञान का प्रैक्टिस सेट नंबर 15 और देख लेते हैं प्रैक्टिस सेट नंबर 15 के 65 महत्वपूर्ण प्रश्नों को। आज के वीडियो का पहला प्रश्न है दोस्तों, मंत्रिमंडल के अधिकांश सदस्य निम्न में से किससे लिए जाते हैं? ऑप्शन ए लोकसभा से, ऑप्शन बी राज्यसभा से और ऑप्शन सी ए एवं बी दोनों से, ऑप्शन डी अनुभवी सैनिक व्यक्तियों से। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, मंत्रिमंडल के अधिकांश सदस्य लोकसभा से लिए जाते हैं क्योंकि लोकसभा निम्न सदन होता है और यहाँ पर प्रत्यक्ष रूप से जनता के चुने हुए प्रतिनिधि आते हैं और इसीलिए मंत्रिमंडल के अधिकांश सदस्यों को लोकसभा से लिया जाता है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति मंत्रिमंडल के किसी सदस्य को किसकी सलाह पर हटा सकता है? Option A speaker, option B प्रधानमंत्री, ऑप्शन सी स्वाविवेक, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति मंत्रिमंडल के किसी भी सदस्य को हटा सकता है। अगला प्रश्न है, वित्त आयोग के गठन का वर्णन संविधान के किस अनुच्छेद में है? ऑप्शन ए दो सौ तिरसठ, ऑप्शन बी तीन सौ सत्तर, ऑप्शन सी दो सौ अस्सी, ऑप्शन डी दो सौ इक्यासी। राइट आंसर क्या होगा इसका? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद 280 में वित्त आयोग के गठन का वर्णन किया गया है। अगला प्रश्न है, किसने इस विचार पर बल दिया है कि राज्य अधिकतम नैतिकता का प्रतीक है? Option A Bonda, option B Kant, option C Karl Marx, option D Hobbes. Right answer है ऑप्शन नंबर बी, कांट ने बल दिया है कि राज्य अधिकतम नैतिकता का प्रतीक है। अगला प्रश्न है, न्यायिक पुनरावलोकन का विचार किस देश के संविधान से लिया गया है? Option A America, option B Canada, option C Britain, option D Australia. Right answer है ऑप्शन नंबर ए, न्यायिक पुनरावलोकन का विचार भारतीय संविधान में अमेरिका के संविधान से एडॉप्ट किया गया है। कनाडा के संविधान से संघीय व्यवस्था और ऑस्ट्रेलिया के संविधान से समवर्ती सूची का कॉन्सेप्ट लिया गया है। अगला प्रश्न है, भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन थी? Option A Sarojini Naidu, option B Shrimati Indira Gandhi, option D C Amrit Kaur, option D Sucheta Kripalani. Right answer क्या होगा? राइट आंसर होगा option number B, Shrimati Indira Gandhi Bharat की पहली महिला प्रधानमंत्री हैं। वहीं सरोजिनी नायडू और सुचेता कृपलानी के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, वो आप सभी को कमेंट करके बताने हैं। अगला प्रश्न है, किस अनुसूची में प्रादेशिक भाषाओं का उल्लेख किया गया है? ऑप्शन ए पांचवी, ऑप्शन बी सातवीं, ऑप्शन सी आठवीं, ऑप्शन डी छठवीं। तो राइट आंसर इसका होगा ऑप्शन नंबर सी, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में प्रादेशिक भाषाओं का उल्लेख किया गया है, जिसके अंतर्गत कितनी भाषाओं का वर्णन किया गया है। आप सभी लोग इस प्रश्न का आंसर कमेंट करके बताएंगे। भारत के मूल संविधान में कितने अनुच्छेद थे? ऑप्शन ए तीन सौ तिरानवे, ऑप्शन बी चार सौ दो, ऑप्शन सी तीन सौ पंचानवे, ऑप्शन डी दो सौ पंचानवे। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, भारत के मूल संविधान। मूल संविधान का तात्पर्य उस संविधान से है जो 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया था। उस समय जितने अनुच्छेद थे उसकी बात की गई है। तो भारतीय मूल संविधान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे। कितनी अनुसूचियां और कितने भाग थे, इन प्रश्नों का आंसर आप सभी लोग कमेंट करके बताएं, क्योंकि बेहद इजी प्रश्न है। अगला प्रश्न है, राज्यपाल अपने कार्यों के लिए उत्तरदायी होता है। ऑप्शन ए राष्ट्रपति, ऑप्शन बी प्रधानमंत्री, ऑप्शन सी राज्य विधानसभा, ऑप्शन डी राज्य की जनता। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, राज्यपाल अपने कार्यों के लिए राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है, क्योंकि राज्यपाल की नियुक्ति जो है राष्ट्रपति के द्वारा ही की जाती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, राष्ट्रपति पद के रिक्त की पूर्ति होनी चाहिए कितने दिनों के अंदर होनी चाहिए? ऑप्शन ए एक माह, ऑप्शन बी तीन माह, ऑप्शन सी है चार माह, ऑप्शन डी है छह माह। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी छह माह। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के संविधान निर्मात्री सभा में किस दल का नेतृत्व नहीं था? Option A Congress, option B Hindu Mahasabha, option C साम्यवादी दल और ऑप्शन डी अनुसूचित जाति संघ। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, साम्यवादी दल का भारतीय संविधान निर्मात्री सभा में नेतृत्व नहीं था। अगला प्रश्न है, कौटिल्य द्वारा राज्य के किस सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया है? ऑप्शन ए न्याय सिद्धांत, ऑप्शन बी सप्तांग सिद्धांत, ऑप्शन सी दैवी सिद्धांत और ऑप्शन डी अधिकारों का सिद्धांत। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, कौटिल्य के द्वारा राज्य के सप्तांग सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया है और इन्होंने राज्य के सात अंगों का वर्णन किया है। साथियों, हो सकता है कि ये प्रैक्टिस सीरीज जो आप सभी लोगों के लिए लगातार चैनल पर जारी है, कुछ क्वेश्चंस आपको इसमें इजी लग रहे होंगे, लेकिन साथियों हमने जो प्रैक्टिस सीरीज आप सभी लोगों के लिए बनाई है वो पूरी इजी टू मॉडरेट के बाद हार्ड लेवल की तरफ बनाई है। अंत में बहुत अच्छे और नए डिफिकल्ट क्वेश्चंस को इंक्लूड करेंगे, परेशान बिल्कुल ना हो। बीस प्रैक्टिस सेट आप सभी लोगों के लिए जो तैयार किए गए हैं वो थोड़ा मॉडरेट लेवल के हैं, इजी टू मॉडरेट कह सकते हैं। उसके बाद कठिनाई स्तर बढ़ाते जाएंगे प्रश्नों का। अगला प्रश्न है, ग्राम पंचायतों के गठन की घोषणा संविधान के किस अनुच्छेद में की गई है? ऑप्शन ए इकतालीसवां अनुच्छेद, ऑप्शन बी बयालीसवां, ऑप्शन सी उनतालीसवां अनुच्छेद और ऑप्शन डी चालीसवां अनुच्छेद। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, चालीसवें अनुच्छेद में ग्राम पंचायतों के गठन की घोषणा की गई है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से राज्य के विकासवादी सिद्धांत की एक दशा है? ऑप्शन ए राज्य ईश्वर की कृति है, ऑप्शन बी राज्य प्रस्तावों या सम्मेलनों की उपज है, ऑप्शन सी राज्य मानवीय समाज का सतत विकास है, ऑप्शन डी राज्य परिवार का एक विस्तार रूप है। तो साथियों ये तो हो गया आपका ईश्वर की कृति है, दैवी सिद्धांत, ये तो हो गया आपका सामाजिक समझौता या संविदावादी सिद्धांत। तो राइट आंसर आपका बनेगा ऑप्शन नंबर सी विकासवादी, जो ऐतिहासिक सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है। इसकी मान्यता है कि राज्य मानवीय समाज का एक सतत विकास है। अगला प्रश्न है, नीति निर्देशक तत्वों का वर्णन संविधान के किस भाग में किया गया है? ऑप्शन ए दूसरे, ऑप्शन बी प्रथम, ऑप्शन सी चौथे और ऑप्शन डी तीसरे। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, भारतीय संविधान के भाग चार में नीति निर्देशक तत्वों का वर्णन किया गया है। अगला प्रश्न है, राज्यसभा का सदस्य होने के लिए कितनी अवस्था होनी चाहिए? ऑप्शन ए उन्नीस वर्ष, ऑप्शन बी बीस वर्ष, ऑप्शन सी पच्चीस वर्ष और ऑप्शन डी तीस वर्ष। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए तीस वर्ष की न्यूनतम आयु होनी चाहिए। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति पद के प्रत्याशी की न्यूनतम उम्र क्या होनी चाहिए? ऑप्शन ए पच्चीस वर्ष, ऑप्शन बी तीस वर्ष, ऑप्शन सी पैंतीस वर्ष और ऑप्शन डी इक्कीस वर्ष। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु पैंतीस वर्ष निर्धारित की गई है। अगला प्रश्न है, लोकसभा का अध्यक्ष निर्वाचित होने के लिए कितनी अवस्था होनी चाहिए? ऑप्शन ए पच्चीस वर्ष, ऑप्शन बी तीस वर्ष, ऑप्शन सी पैंतीस वर्ष और ऑप्शन डी इक्कीस वर्ष। राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर ए पच्चीस वर्ष, क्योंकि लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने के लिए पच्चीस वर्ष न्यूनतम आयु निर्धारित की गई है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न है कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो किसकी रचना है? Option A Marx, option B Engels, option C दोनों, option D Lenin. Right answer आपका होगा option number A, communist manifesto जो है वो कार्ल मार्क्स की रचना है और कार्ल मार्क्स को आप सभी लोग जानते हैं वैज्ञानिक समाजवाद के रूप जनक के रूप में जाना जाता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन स्वप्नलोकी समाजवादी है? Option A Robert Owen, option B Lenin, option C Marx, option D Hitler. तो लेनिन और हिटलर का नाम किसी तरीके से इसमें जुड़ा ही नहीं है समाजवाद से।
कि जुड़ा हुआ है, आप सभी लोग जरूर बताएं। और यहाँ पे अगर हम बात कर लें तो कार्ल मार्क्स वैज्ञानिक समाजवाद के जनक हैं और कहा गया स्वप्नलोकी समाजवादी, तो ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। रॉबर्ट ओवन स्वप्नलोकी समाजवादी के विचारकों के अंतर्गत आते हैं और सर्वप्रथम समाजवाद शब्द का प्रयोग भी रॉबर्ट ओवन महोदय के द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? Option A Leviathan Hobbes, option B Communist Manifesto Karl Marx, option C Social Contract Rousseau, option C A D होना चाहिए यहाँ पे Two Treatise on Civil Government James प्रथम। राइट आंसर होगा आपका option number D, Two Treatise on Civil Government जो है ये जेम्स प्रथम की पुस्तक नहीं है। तो हमने पढ़ाया है कि आप सभी को थ्योरेटिकल क्लासेस में Two Treatise on Civil Government ये किसकी पुस्तक है, आप सभी लोगों को कमेंट करके जरूर बताना है, क्योंकि इस तरीके से जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं उनके आंसर अगर आप करते रहेंगे समय समय पर तो आपकी तैयारी और बेहतर होती रहेगी। फांसीवाद किस पर जोर देता है? ऑप्शन ए राष्ट्रीयता, ऑप्शन बी जातीयता, ऑप्शन सी ईश्वर प्रेम, ऑप्शन डी जाति और धर्म पर। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, फांसीवाद राष्ट्रीयता पर जोर देता है। अगला प्रश्न है, किसके अनुसार राज्य एक वर्ग के दमन और शोषण के लिए दूसरे वर्ग की शक्ति का साधन है? ऑप्शन ए मार्क्सवाद, ऑप्शन बी गांधीवाद, ऑप्शन सी उदारवाद और ऑप्शन डी समाजवाद। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, मार्क्सवाद मानता है कि राज्य जो है एक वर्ग के दमन और शोषण के लिए दूसरे वर्ग के द्वारा बनाया गया एक साधन है। अगला प्रश्न है, प्रभुसत्ता की धारणा को राजनीति सिद्धांत से निकाल देना चाहिए, ये किसने कहा है? Option A Ernest Barker, option B Hugo Crabbe, option C A D Sindse, option D MacIver. Right answer आपका होने वाला है option number B, Hugo Crabbe ने कहा है कि प्रभुसत्ता की धारणा को राजनीति सिद्धांत से निकाल देना चाहिए। अगला प्रश्न है, चूंकि समाज का स्वरूप संघात्मक है इसलिए सत्ता का स्वरूप भी संघात्मक होना चाहिए, यह किसने कहा है? Option A Harold Laski, option B Green, option C Mill और ऑप्शन डी सिंडसे। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यह कथन हेराल्ड लॉस्की का है। अगला प्रश्न है, एंटी ड्यूरिंग किसकी रचना है? Option A Marx, option B Laski, option C Engels और option D Berlin. Right answer होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, एंजल्स की पुस्तक है एंटी ड्यूरिंग। अगला प्रश्न है दोस्तों, उदारवादी सिद्धांत के अनुसार राज्य क्या है? ऑप्शन ए किसी साधन के लिए एक किसी साध्य के लिए एक साधन है, ऑप्शन बी स्वयं साध्य है, ऑप्शन सी आंशिक रूप से साधन और आंशिक रूप से साध्य है और ऑप्शन डी न साधन है और न साध्य है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, किसी साध्य के लिए एक साधन है। अगला प्रश्न है, द स्पिरिट ऑफ लॉज किसकी रचना है? Option A Montesquieu, option B Green, option C Plato और ऑप्शन डी अरस्तु। बहुत ही इंपॉर्टेंट पुस्तक है और बार-बार परीक्षाओं में पूछी गई है, तो ये पुस्तक है मॉन्टेस्क्यू की। अगला प्रश्न है, मॉन्टेस्क्यू के बारे में आप सभी लोग जानते हैं, इन्होंने शक्ति पृथक्करण के सिद्धांत का प्रतिपादन किया है और जिसका प्रभाव आप अमेरिकी राज्य व्यवस्था में देख सकते हैं। फिलहाल इस प्रश्न का राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर ए है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अगला प्रश्न है दोस्तों कि नाजीवाद किस देश से संबंधित है? Option A Japan, option B Italy, option C Germany, option D रूस। तो नाजीवाद का संबंध किस देश से है? तो right answer option number C हो जाएगा जर्मनी। अगला प्रश्न है, फांसीवाद किस देश से संबंधित है? Option A Germany, option B Italy, option C चीन और option D Iran. Right answer option number B होगा, फांसीवाद का संबंध इटली से है। अगला प्रश्न है, नाजीवाद किस चीज पर ज्यादा जोर देता है? ऑप्शन ए राष्ट्रवाद, ऑप्शन बी धर्म, ऑप्शन सी जातीयता, ऑप्शन डी एकेश्वरवाद। तो इसका राइट आंसर होने वाला है ऑप्शन नंबर सी जातीयता। अगला प्रश्न है, स्वतंत्रता की अवधारणा घनिष्ठ रूप से किससे जुड़ी हुई है? ऑप्शन ए फांसीवाद से, ऑप्शन बी व्यक्तिवाद से, ऑप्शन सी श्रेणी समाजवाद से और ऑप्शन डी मार्क्सवाद से। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, स्वतंत्रता की अवधारणा घनिष्ठ रूप से व्यक्तिवाद से जुड़ी हुई है। अगला प्रश्न है, राज्य शब्द के लिए किसने कॉमनवेल्थ शब्द का प्रयोग किया है? Option A Hobbes, option B Locke, option C Rousseau और option D Bentham. Right answer इसका होगा ऑप्शन नंबर ए, हॉब्स ने राज्य के लिए कॉमनवेल्थ शब्द का प्रयोग किया है। अगला प्रश्न है, रूसो के अनुसार आदर्श राज्य की जनसंख्या कितनी होनी चाहिए? ऑप्शन ए एक हजार, ऑप्शन बी दस हजार, ऑप्शन सी एक लाख और ऑप्शन डी पांच हजार चालीस। तो राइट आंसर इसका होगा ऑप्शन नंबर क्या बी, रूसो के अनुसार आदर्श राज्य की जनसंख्या दस हजार होनी चाहिए। प्लेटो के अनुसार और अरस्तु के अनुसार आदर्श राज्य की जनसंख्या कितनी होनी चाहिए? आप सभी लोग कमेंट करके बताएं, क्योंकि ये सारी चीजें आपको थ्योरेटिकल क्लासेस के अंतर्गत डिस्कस की गई हैं। और अगर अभी तक आपने उन थ्योरेटिकल क्लासेस को नहीं देखा है तो प्लीज चैनल की प्लेलिस्ट विजिट करें और अपनी तैयारी को बेहतर करें। अगला प्रश्न देखते हैं, भूमि राज्य का आवश्यक तत्व है, इसका प्रतिपादन सर्वप्रथम किसने किया? Option A Kluwer, option B Plato, option C Locke और option D Rousseau. Right answer है ऑप्शन नंबर ए, इसका प्रतिपादन सर्वप्रथम क्लबर ने किया है। अगला प्रश्न है, राज्य का लोप हो जाएगा, यह किसने कहा है? Option A Karl Marx, option B Proudhon, option C Bonda और ऑप्शन डी अरस्तु। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, कार्ल मार्क्स ने कहा है कि राज्य का लोप हो जाएगा या राज्य मुरझा जाएगा या राज्य का अंत हो जाएगा, ऐसी विचारधारा मार्क्सवाद के अंतर्गत पनपती है। अगला प्रश्न है, एक नगर की स्थापना बिना भूमि के संभव है, परंतु बिना ईश्वर में विश्वास के राज्य स्थापित नहीं हो सकता, ये किसने कहा है? Option A Mill, option B Green, option C Plutarch और option D Rousseau. Right answer क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी होगा, प्लूटार्क का एक स्टेटमेंट है और ऐसा मानने वाले राज्य की उत्पत्ति के दैवी सिद्धांत के समर्थकों के अंतर्गत काउंट किए जाते हैं। अगला प्रश्न है, राजा तथा ईश्वर में इतनी समानता है, अधिक समानता है कि यह कहना उचित है कि राजा ईश्वर है, किसने कहा है? Option A Locke, option B James, option C Jellinek, option D Hobbes. Right answer आपका होगा ऑप्शन नंबर बी, जेम्स प्रथम ने कहा कि राजा तथा ईश्वर में अधि-, इतनी अधिक समानता है कि यह कहना उचित है कि राजा ही ईश्वर है। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्य के आधार पुजारी थे, ये किसने कहा है? Option A Busby, option B Burgess, option B C Figgis और option D Filmer. Right answer है ऑप्शन नंबर बी बर्गेस। अगला प्रश्न है, राज्य व्यक्ति का विराट रूप है, किसने कहा है? Option A Plato, option B Hobbes, option C Locke और option D Rousseau. Right answer आपका ऑप्शन नंबर ए है। जब राज्य व्यक्ति के विराट रूप की बात की जाए तो प्लेटो होगा। ध्यान रखना, व्यक्ति मतलब person, P for person, P for Plato, इस तरीके से कोरिलेट करते हुए पढ़ सकते हैं, क्योंकि जो रूसो हैं, ए, सॉरी अरस्तु हैं, उन्होंने परिवार और समाज के विस्तृत रूप को राज्य माना है, जबकि व्यक्ति के विराट रूप को राज्य प्लेटो ने माना है। अगला प्रश्न है दोस्तों, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, यह किसने कहा है? Option A Laski, option B अरस्तु, ऑप्शन सी मैकाले और option D Green. Right answer है ऑप्शन नंबर बी, यह कथन अरस्तु का है। अगला प्रश्न है दोस्तों, द वेब ऑफ गवर्नमेंट के लेखक कौन थे? Option A Pareto, option B Laski, option C MacIver और option D Green. Right answer है ऑप्शन नंबर सी, मैकाइवर ने द वेब ऑफ गवर्नमेंट पुस्तक लिखी है। अगला प्रश्न है, अब तक के विद्यमान समाजों का इतिहास वर्ग संघर्ष का इतिहास रहा है, यह कथन किसका है? Option A Lenin, option B Stalin, option C Marx और option D Mao. Right answer होगा option number C Karl Marx. अगला प्रश्न है दोस्तों, वेल्थ ऑफ नेशंस किसकी रचना है? Option A Adam Smith, option B MacIver, option C Marx और option D Hobbes. Right answer होगा option number A, wealth of nations पुस्तक की रचना एडम स्मिथ के द्वारा की गई है और एडम स्मिथ को अर्थशास्त्र का जनक भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख, यह किसका विचार है? ऑप्शन ए मार्क्सवाद, ऑप्शन बी उपयोगितावाद और ऑप्शन सी उदारवाद और ऑप्शन डी राष्ट्रवाद। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, उपयोगितावाद का विचार है कि अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन राज्य के आदर्शवादी सिद्धांत से संबंधित है? Option A Hegel, option B Troitsky, option B C Mill और option D Green. Right answer होगा ऑप्शन नंबर ए, हीगल महोदय राज्य के आदर्शवादी सिद्धांत से संबंधित है। अगला प्रश्न है, हिंद स्वराज नामक पुस्तक के लेखक कौन है? Option A Mahatma Gandhi, option B Jawaharlal Nehru, option C Sardar Vallabh Bhai Patel और option D Vinoba Bhave. Right answer होगा option number A, Hind Swaraj Mahatma Gandhi की पुस्तक है। पंडित जवाहरलाल नेहरू की प्रसिद्ध पुस्तक द डिस्कवरी ऑफ इंडिया है। विनोबा भावे प्रथम सत्याग्रही थे। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, आपको याद रखना है। रूसो ने निरंकुश प्रभुसत्ता की अवधारणा को किससे ग्रहण किया है? Option A Plato, option B Hobbes, option C अरस्तु और option D Locke. Right answer होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, रूसो ने निरंकुश प्रभुसत्ता की अवधारणा को हॉब्स से एडॉप्ट किया है। अगला प्रश्न है, प्रजातंत्र को वह शासन जिसमें सबकी भागीदारी हो के रूप में किसने परिभाषित किया है? Option A Bryce, option B Seeley, option C Willoughby और option D Beni Prasad. Right answer है ऑप्शन नंबर बी, सीले ने परिभाषित किया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अगला प्रश्न है दोस्तों, किसने कहा था कि संप्रभुता का सिद्धांत राजनीतिक दर्शन के लिए वैध नहीं है? Option A Green, option B Laski, option C Grotius, option D Mill. Right answer आपका ऑप्शन नंबर बी होगा, यह कथन लास्की का है। निम्न में से कौन वयस्क मताधिकार का विरोधी था? Option A Marx, option B Garner, option C Green, option D Mill. Right answer है option number D, J S Mill वयस्क मताधिकार के विरोधी थे। अगला प्रश्न है, निर्वाचक गण से क्या तात्पर्य है? ऑप्शन ए मतदाताओं का समूह, बी प्रत्याशी, ऑप्शन सी चुने हुए प्रतिनिधि, ऑप्शन डी संसद के नामांकित सदस्य। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, मतदाताओं के समूह को निर्वाचक गण के रूप में परिभाषित किया जाता है। अगला प्रश्न है, आनुपातिक प्रतिनिधित्व की दो महत्वपूर्ण प्रणालियां कौन-कौन सी हैं? ऑप्शन ए प्रत्यक्ष, ऑप्शन बी हेयर स्कीम तथा सूची प्रणाली, ऑप्शन सी दोनों और ऑप्शन डी कोई नहीं। राइट आंसर आपका होने वाला है option number B, hare scheme तथा सूची प्रणाली आनुपातिक प्रतिनिधित्व की दो महत्वपूर्ण प्रणालियां हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, हेयर स्कीम के अंतर्गत प्रत्येक मतदाता को कितने मत प्राप्त होते हैं? ऑप्शन ए केवल दो मत, ऑप्शन बी केवल एक प्रभावी मत, ऑप्शन सी केवल तीन मत और ऑप्शन डी कोई नहीं। राइट आंसर आपका होने वाला है ऑप्शन नंबर बी, केवल एक प्रभावी मत प्राप्त होता है। अगला प्रश्न है, हेयर स्कीम का कोटा कैसे तैयार किया जाता है? ऑप्शन ए मतों के योग को दो से भाग देकर एक जोड़ने पर, ऑप्शन बी वैध मतों के योग को भरे जाने वाली स्थानों की संख्या से भाग देकर और भजन फल में एक जोड़कर, ऑप्शन सी उक्त में से किसी भी रीति द्वारा, ऑप्शन डी उपयुक्त में से कोई नहीं। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी होगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, संवैधानिक शासन का अर्थ क्या है? ऑप्शन ए संविधान की व्यवस्था के अनुरूप शासन, ऑप्शन बी विधि के शासन पर आधारित शासन, ऑप्शन सी लोकतंत्रात्मक सरकार और ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न है, सूची प्रणाली के अंतर्गत किस प्रकार के निर्वाचन होते हैं? ऑप्शन ए एक सदस्यीय, ऑप्शन बी बहुसदस्यीय, ऑप्शन सी दोनों और ऑप्शन डी कोई नहीं। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी बहुसदस्यीय। अगला प्रश्न है दोस्तों, सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व का क्या अर्थ होता है? ऑप्शन ए जाति के आधार पर प्रतिनिधित्व, ऑप्शन बी धन के आधार पर प्रतिनिधित्व, ऑप्शन सी भूमि के आधार पर प्रतिनिधित्व, ऑप्शन डी धार्मिक आधार पर प्रतिनिधित्व। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, धार्मिक आधार के पर जो प्रतिनिधित्व दिया जाता है तो उसे सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व कहते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है दोस्तों, वैज्ञानिक समाजवाद का जन्मदाता कौन था? यह प्रश्न आप सभी लोगों के लिए है। इसका प्रश्न जो है इसका आंसर आप सभी को हर हाल में कमेंट करना है। Lenin, Marx, Kautsky, Charles Fourier, इन चार ऑप्शंस में से किसे वैज्ञानिक समाजवाद का जन्मदाता माना जाता है? कम से कम पंद्रह प्रैक्टिस सेट के अंतर्गत तीस बार इस चीज को हम डिस्कस कर चुके हैं और ये प्रश्न आप सभी लोगों के लिए एच डब्ल्यू के रूप में रहेगा और इसका आंसर कमेंट करना है। ठीक, तो अगला प्रश्न देखते हैं, समाजवाद उस टोपी के समान है जिसे अपना आकार खो दिया है क्योंकि इसे सभी धारण करते हैं, उक्त विचार किसका है? Option A C E M Joad, option B MacIver, option C Max Weber, option D K C Wheeler. Right answer होगा ऑप्शन नंबर ए, यह कथन सी ई एम जोड का है। अगला प्रश्न है, समाजवादी निम्न में से किस पर जोर देते हैं? ऑप्शन ए निजी संपत्ति पर, ऑप्शन बी आर्थिक समानता, ऑप्शन सी राजनीतिक स्वतंत्रता, ऑप्शन डी न्यायिक स्वतंत्रता। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, आर्थिक समानता पर समाजवादी विशेष रूप से जोर देते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन फेबियनवाद के प्रमुख प्रतिपादकों में से एक है? Option A Marx, option B Laski, option C Lenin, option D Sidney Webb. तो राइट आंसर होगा option number D Sidney Webb फेबियनवाद के प्रमुख प्रतिपादकों में माने जाते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है दोस्तों, फेबियनवाद भूमि का मालिकाना हक किसको सौंपना चाहते हैं? ऑप्शन ए मजदूर वर्ग को, ऑप्शन बी समाज को, ऑप्शन सी सामंत वर्ग को, ऑप्शन डी किसी को नहीं। तो क्वेश्चन नंबर तिरसठ का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, फेबियनवाद जो है वो चाहते हैं कि भूमि का मालिकाना हक समाज को सौंप दिया जाए। साथियों, आज की इस वीडियो में हम अब अंतिम प्रश्नों की ओर बढ़ रहे हैं। अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज वीडियो को लाइक दबा कर दीजिए, क्योंकि लाइक से हमें और कुछ नहीं मिलता है, सिर्फ एक मोटिवेशन मिलता है अच्छा कार्य करने के लिए और आपकी एग्जाम तैयारी को और बेहतर बनाने के लिए। उम्मीद करते हैं वीडियो लाइक करेंगे आप सभी साथी लोग और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को शेयर जरूर करेंगे। जितने भी आपके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है वहां पर वीडियो को शेयर कर दीजिए, जिससे ये प्रैक्टिस सीरीज अधिक से अधिक साथियों तक पहुंच सके। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, मार्क्स किस देश का रहने वाला था? Option A Germany, option B Japan, option C option C Italy, option D France. Right answer होगा option number A, Karl Marx Germany के निवासी थे। आज के वीडियो का अंतिम प्रश्न देखते हैं, मार्क्स के द्वंद्वात्मक भौतिकवाद का क्या अर्थ है? ऑप्शन ए, इतिहास धार्मिक मतभेद के जरिए निर्मित होता है। ऑप्शन बी, इतिहास परस्पर विरोधी जो है भौतिक शक्तियों के संघर्ष के परिणाम स्वरूप निर्मित होता है। ऑप्शन सी, इतिहास के निर्माण में युद्धों का योगदान होता है। ऑप्शन डी, उक्त में से कोई नहीं। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। मार्क्स का जो द्वंद्वात्मक भौतिकवाद है उसका अर्थ है कि इतिहास परस्पर विरोधी भौतिक शक्तियों के संघर्ष के परिणाम स्वरूप ही निर्मित होता है। तो साथियों, ये था राजनीति विज्ञान, या इसे आप नागरिक शास्त्र civics के भी कह सकते हैं, का प्रैक्टिस सेट नंबर पंद्रह, जिसके अंतर्गत पैंसठ महत्वपूर्ण न्यू एग्जाम पैटर्न पर आधारित क्वेश्चंस को इंक्लूड किया गया था, जो आप सभी की आगामी परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही उपयोगी होने वाला है। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दें और दोस्तों में शेयर कर दें। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए सभी साथियों को तहे दिल से शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। आप सभी साथियों का दिन शुभ हो और आपकी तैयारी बेहतर हो।